हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप? तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ यार engine के वाल लैशिंग का तरीका और टैपेट, जिसे आप टैपेट भी बोलते हैं, वाल लैशिंग बोलते हैं। ये कैट पैंतीस सोलह ए का आज वाल लैशिंग का मैं थोड़ा तरीका बता देता हूँ। इससे आप कर तो नहीं सकोगे, लेकिन प्रैक्टिकली करने से ही आएगा। लेकिन ये है कि आप एक बार इंटरव्यू देने के काबिल हो जाओगे, सही है। तो यार थ्योरी में यही होता है, काम जो भी है ना, वीडियो देखने से तो बहुत कम आता है, लेकिन प्रैक्टिकली में आता है, ठीक है। तो हाँ, ये मैं कह सकता हूँ कि आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने फ्लाई व्हील की तरफ जाना होता है, ठीक है। ये इसकी इंस्पेक्शन विंडो है, ये आप खोल देंगे। हमारा तो अभी ये इसका खुला हुआ है सेफ गार्ड सारा, सही है। तो ये विंडो खोलेंगे और इसको हम फ्लाई व्हील को रोटेट करेंगे ना, तो ये जो टी सी वन है, ये टी सी वन और टी सी टू लिखा होता है, ये टी सी वन आ जाएगा यहाँ पे, जब बराबर आ जाएगा, ठीक है। एरो है अंदर एक, ठीक है, ये मैं बताता हूँ, ये एरो है, ठीक है। इसके नीचे जब ये टी सी वन आ जाएगा ना, ये वाला हमारा टी सी वन यहाँ तक आ जाएगा, ठीक है। तो फिर हमने इसके वाल लैशिंग स्टार्ट करने। सबसे पहले जब हम इसको रोटेट करके टी सी वन पे ले आएंगे, ठीक है, तो आ जाए। तो ये इसके सिलेंडर कैप है, ठीक है, ये आप उतार लोगे, ये जैसे मैंने रिमूव कर दिया है, ठीक है। आगे अब मैं बताता हूँ, अगर टी सी वन पे आ चुका है, ठीक है, तो पहले इसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता दूँ। ये ब्रिज, ब्रिज कहलाता है, ठीक है, ये रॉकर आर्म है, ठीक है। और ये जो आपको नज़र आ रहे हैं नीचे स्प्रिंग टाइप, ये वाल है एग्जॉस्ट इनटेक के, ठीक है। और ये पुश राड है, ठीक है, इसको पुश राड कहते हैं, ये वाली पुश राड है, ठीक है। और अब हमने टैपेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों आपको कैसे पता चलेगा एग्जॉस्ट इनटेक वाल कौन से है, ठीक है। ये देखें, ये लिखा भी होता है एग्जॉस्ट इनटेक, सही है। और दूसरा ये जो पाइप लगा हुआ है, ये एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड है, ये जो पाइप लगा हुआ है, तो जिस वाल के आगे ये अगर आपको नहीं पता चला, नहीं लिखा हुआ, तो जिसके आगे जो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड जा रहा है तो वो ही इसका एग्जॉस्ट वाल होगा, ठीक है। तो मैं आप बता दूं, हमने टी सी वन पे ले आए, ठीक है। टी सी वन पे आपके दोनों वालों में से कोई भी आ सकता है, उसकी आपने क्लियरेंस एडजस्ट करनी है। ये पैंतीस सोलह ए का कैट पैंतीस सोलह ए की जो क्लियरेंस है वो हम एग्जॉस्ट की जो रखते हैं वो क्लियरेंस रखते हैं पचास थाओ, फिफ्टी थाओ, सही है, फिफ्टी थाओ। और ये जो इनटेक है इसकी रखते हैं हम तकरीबन ट्वेंटी या कि तीस है, अबे यार जहन में से निकल गया। अब जो भी है ट्वेंटी है या तीस है, इतनी है, सही है। तो ये ये देखें, ये इनटेक वाल आपने देखना है, ये इसका पुशिंग राड है जो लूज़ हो चुका है, सही है। और ये ये ऐसे हिलना चाहिए। अब ये देखें ना, एग्जास्ट का नहीं हिल रहा, ठीक है, ये सिर्फ ये हिल रहा है, सही है। अब हम क्या करेंगे, इसके यहाँ पे यहाँ पे यहाँ पे फिलर गेज दे के चेक करेंगे इसकी कितनी क्लियरेंस है, कम हो गई है, ज़्यादा हो गई है। अगर 20 से कम हो चुकी है तो ठीक है, हम इसको ये नट लूज़ करेंगे, इनलाइन की बोल्ट डाल के, ठीक है, लूज़ करके इसके अंदर फिलर गेज देंगे 20 की, ठीक है, फिर इसको टाइट कर देंगे, ठीक है, फिर टाइट करके फिर निकाल के फिर इसकी क्लियरेंस चेक कर लेंगे, सही है। तो ऐसे ही हम सारे टी सी वन चेक कर लेंगे। टी सी वन पे ये ज़रूरी है नहीं, अगर अगला अगला खोलते हैं, ये कैप उतारेंगे, इसमें हो सकता है ये एग्जास्ट वाला अपनी पोजीशन पे हो, उसका पुश राड लूज़ हो, ठीक है, हम उसकी क्लियरेंस एडजस्ट करेंगे, ठीक है। तो बहुत सारे तो ऐसे कर लेते हैं जी, अब टी सी वन पे ना तो यहाँ पे एक लाइन लगा देंगे टी सी वन की, सही है, कि अब जब टी सी वन आएगा तो आपने ये करना है, आगे जाके फिर सही है, आगे जाके अगर दूसरा आ रहा है तो फिर हम टी सी टू ऐसे लिख देंगे, दो लाइनें लगा देंगे टी सी टू, भाई टी सी टू पे आएगा तो ये करना है, वन पे आएगा तो ये करना है, ठीक है। तो ये आपकी वाल लैशिंग करने का तरीका कैटर पैंतीस सोलह का, ठीक है। और अल्लाह आपका भला करे, इसे टैपेट भी बोलते हैं, वाल लैशिंग बोलते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। इससे ये है कि आप प्रैक्टिकली तो बहुत मुश्किल है, हाँ थ्योरी के काबिल हो सकते हैं कि आप टी सी वन पे ला के एग्जॉस्ट इनटेक और वालों की क्लियरेंस एडजस्ट करते हैं, सही है। तो ये आप क्या क्लियर कर सकते हैं कि टी सी वन पे कैसे लाना है, फिर उसके चेक कैसे करना है कि कौन सा वाल अपनी पोजीशन पे, किसकी क्लियरेंस हमने एडजस्ट करनी, क्लियरेंस चेक कैसे करते हैं, वो मैंने आपको ब्रीफ कर दिया है। तो thank you, दुआ में याद रखना। मैं आपका दोस्त शोएब भट्टी, फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।